कई मंत्री विधायकों के टिक्टो पर अब तलवार लटक रही है ऐसे में हर किसी को सता रही है अपने टिक्टो की चिंता इस वीच राजर सरकार में सबसे कम उम्र के मंत्री और 84 से विधायक सुशील कटारा का मानना है कि उनका सिर्फ अपने कर्म पर विश्वास है जिसने के लिए काम किया है पार्टी उसे टिकेट जरूर देगी प्रदेश का युवार राजरस्थान में पर से भाज़पा की सरकार देखना चाहता है मंत्री सुशील कटारा से उनके विधान सभाज शेत्र में बात की है हमारे संबाद दाता मदन कलाल नहीं इस वक्त राजरस्थान सरकार में सबसे कम उम्र के मंत्री सुशील कटारा जो 84 से विधाय के वो हमारे साथ में उनसे आगामी चुनाव को लेकर उनकी तैयारियों को लेकर चर्चा करेंगे सुशील जी फस्ट इंडिया परिवार की और से आपका स्वागत है सबसे पहले य इस विधान सरकार में फस्ट इंडिया का स्वागत करता हूं दूर दरा जैरिये में इलक्टोनिक मीडिया बहुत कम दिखाई देता है फिर भी आप लोग यहां इस वागड की दरती पर पदार है आपका स्वागत आगामी विधान सरकार चुनाव को लेके भारते जंता पा अधान मंतरी जी की जो फ्लेक्शिप योजना है उसके आधार पर हम जंता में जा रहे हैं और निच्ची तरुप से राजस्तान में हम दोबारा सरकार बनाईगी आपके क्षेत्र को छोड़ दिया जाए तो डूंगरपुर में बाकी सीटों पर काफी टफ पोजिशन चल र ठीक है अब लोक तंत्र में सबको टिकेट मागने का अधिकार है तो विदान सभावाइज प्रतेक कारेकरता के मन में होता है कि राजस्तान की सबसे बड़ी विदान सभा में भी पहुंचो आम जन में ऐसा कुछ नहीं है जिसको भी हमारा संगटन संसेदेव बोर्ड का संस इस तर पर बूत इस तर पर काम किया है और आज भारती जनता बालती डुंगरपुर जिल्ले में मजबूत है इसले हम जिले की चारों सेटे जितेंगे एक चर्चा चल रही है इस बार कई मंत्रियों के विदायकों के बड़ी संक्या में करीब परीशों के जो मजुदा का निर्ने है और फिडबेक दरातल पे संगठन द्वारा अलग लग तरीके से लिया जाता है आम जन से कारिकरताओं से पदाधीकारे उसे पूछ कर और जिस पी विदायक का जिस शेत्र में जितना फिल्ड में उसने विकास का काम किया है और पाल्टी को नीचे लेवल तक पहुंचाया है उसको चिंता करने की आवशकता नहीं किसका टिकेट कट है किसका नहीं कट है ये प्रदेश संगठन का और राश्टे नेतरतों का काम है पर हमारा कारे करता है जो मजबूतिकी साथ काम करके और वापस राजस्तान में भारती जनता बाल्टी की सरकार बताए ये हैं सुशिल कटारा जो अपनी जीत को लेकर आस्वास्ते हैं कॉंग्रेश चाहे कितने भी दावा करे उन्होंने कहा है कि बीजेपी ने ग्राउंड लेवल पर बहुत से काम किये और इसका परिणाम आपको चुनावों में नजर आएगा अपने सयोगी पुनीच चतुर वेदी सोहन मिना के साथ मदन कलाल फर्स्ट इंडिया न्यूज टूंगरपूर